I wanna take you to a place not very far from here.
नमस्कार दोस्तों, Motivational Banker में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमें आपके लिए JAIIB, DBF और prepromotion का वन स्टॉप सॉल्यूशन। सबसे पहले तो आपको नववर्ष की बहुत बहुत मुबारकबाद। नया साल आपके जीवन में नई खुशियाँ लाए, आप लगातार प्रोग्रेस करते रहें और अपने मनचाहे मकाम को हासिल करें, ऐसी हमारी शुभकामनाएँ हैं। दोस्तों, आप सभी ने बैंक ज्वाइन कर लिया है और बैंक ज्वाइन करते से ही हम आपको, अ, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं कि आपने, आप इस इकोनॉमी का एक पिलर बन गए हैं, इस फाइनेंशियल सिस्टम का एक हिस्सा बन गए हैं, जिसके लिए देश के करोड़ों युवा इस फाइनेंशियल सिस्टम में आना चाहते हैं। आप उस फाइनेंशियल सिस्टम में ऑलरेडी आ गए हैं, उसका हिस्सा बन गए हैं। धीरे-धीरे आपके करियर में प्रोग्रेस होगी, आपको पावर्स मिलेंगी और आप इस फाइनेंशियल सिस्टम का जो banking सिस्टम है उसका एक मजबूत पिलर आप बन जाएँगे। परंतु सवाल ये उठता है कि इस सिस्टम में आगे कैसे बढ़ा जाए, इस सिस्टम में रहते हुए इस सिस्टम में आगे कैसे बढ़ा जाए, आगे कैसे प्रोग्रेस करें, ये सवाल हमारे दिमाग में आता है क्योंकि अभी हमने नया-नया ज्वाइन किया है। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए फाइनेंशियल सिस्टम में जब आ गए हैं आप तो फाइनेंशियल सिस्टम को कैसे यूज करें, कैसे उसका फ़ायदा उठाएँ, कैसे अपनी प्रोग्रेस करें, कैसे इकोनॉमी में हिस्सेदारी अपनी बढ़ाएँ। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको रजिस्टर करना है अपने आप को। कहाँ करना है, Indian Institute of Bankers and Finance, Indian Institute of Banking and Finance की वेबसाइट है I I B F dot O R G dot in. मैंने आपको यहाँ पे, अ, इसका स्क्रीनशॉट दिया हुआ है वेबसाइट का। इस वेबसाइट पे आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आई आई बी एफ का ऐप भी दिया हुआ है, आई आई बी एफ मोबाइल ऐप दिया हुआ है, आप गूगल प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके आप यहाँ पे अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। याद रखें, रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ फीस है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ प्लस जीएसटी। हर बैंकर को आई आई बी एफ के साथ रजिस्टर होना जरूरी है। आई आई बी एफ के साथ क्यों रजिस्टर होना जरूरी है, आपको ये भी समझना पड़ेगा। देखिए, आप ध्यान रखें, पहले ये इंस्टीट्यूट जो था इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकर्स कहलाता था, बाद में इसका नाम चेंज करके आई आई बी एफ कर दिया गया, Indian Institute of Banking and Finance. Okay, ये एकेडमिक इंस्टीट्यूट है बैंकर्स का। हर बैंकर को इसका मेंबर बनना जरूरी होता है क्योंकि जितने भी फ्लैगशिप कोर्सेस होते हैं, जिन्हें हम JAIIB caiib कहते हैं, जितने भी डिप्लोमाज होते हैं या जितने भी बैंकर्स के एग्जाम होते हैं, वो आई आई बी एफ ही कंडक्ट कराता है। आई आई बी एफ ऑथराइज है इसके लिए, आई आई बी एफ ही ये सारे एग्जाम्स कंडक्ट कराता है। ठीक है, पर सवाल ये है कि क्यों ज्वाइन करूं मैं, आई आई बी एफ ज्वाइन करने से मुझे फ़ायदा क्या मिलेगा? तो आपको फ़ायदा क्या मिलेगा आप देखिए। सबसे पहली बात तो यह है कि आई आई बी एफ में जितने भी अपडेट्स होते हैं आपको मेल पर, जब एक बार आप इसके मेंबर बन जाएँगे तो आपको मेल पर आई आई बी एफ के रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे, पहली बात।
दूसरी बात, आईआईबीएफ का एक मंथली न्यूज़ लेटर आता है, आईआईएफ विजन। आईआईएफ विजन की कॉपी आपको आपके मेल पर भी मिलती रहेगी। तो ये आपको पहली बात तो फ़ायदा मिलेगा कि आईआईबीएफ क्यों ज्वाइन करना है। देखिए, बहुत सारे नए जो बैंकर्स, आप जैसे बैंकर्स जिन्होंने बैंक अभी अभी ज्वाइन किया है, चाहे वो क्लरिकल कैडर में, चाहे वो प्रोबेशनरी ऑफिसर कैडर में, वो हमसे सवाल करते हैं कि सर ये JAIIB, caiib ये सब क्या है, क्यों करना है, क्या फ़ायदे मिलेंगे, बहुत सारे सवाल होते हैं। तो हम आपको एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि देखिए JAIIB क्या है, JAIIB और caiib क्या होता है, आपको कैसे आगे बढ़ना है, ये हम यहाँ आपको वीडियो बनाने का हमारा पर्पज है। JAIIB की फुल फॉर्म है junior associate of Indian Institute of Bankers. अभी इसको junior associate of Indian Institute of banking and finance बोलते हैं, परंतु नाम पुराना ही चल रहा है। आप JAIIB करते से ही आप जूनियर एसोसिएट बन जाते हैं इंस्टीट्यूट के। JAIIB करने के बाद आप caiib कर सकते हैं और आप सर्टिफाइड एसोसिएट बन जाते हैं। देखिए, आप ऐसे समझिए, JAIIB ग्रेजुएशन करने की तरह है और caiib पोस्ट ग्रेजुएशन करने की तरह है। JAIIB का जो exam होता है वो कंपैरेटिवली इजी होता है, आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का exam होता है, और caiib का जो exam होता है वो टफ होता है। तो ये exam करने से आपको कई सारे फ़ायदे मिलते हैं। मैं आपको फ़ायदे बताऊंगा कि क्यों आपको JAIIB caiib का exam करना चाहिए। देखिए, अब सवाल है कि हम क्यों करें JAIIB caiib हम क्यों करें। सबसे पहला फायदा आपको JAIIB करने का, देखिए पहले आप JAIIB करेंगे, caiib डायरेक्ट तो कर नहीं सकते, तो JAIIB करने का आपको पहला फायदा क्या मिलेगा, you will get monetary benefit. अभी जो नया सेटलमेंट हुआ है, नए सेटलमेंट के हिसाब से करीब करीब अगर आप क्लेरिकल कैडर में हैं तो आपको साढ़े पंद्रह सौ रुपये का, और अगर आप ऑफिसर कैडर में हैं तो करीब करीब आपको तेईस सौ रुपये का, चूंकि डीए चेंज होता रहता है इसलिए दस बीस पचास रुपये का प्लस माइनस हो सकता है, प्लस ही होगा, माइनस नहीं होगा। हर महीने जैसे ही आप JAIIB के तीन paper पास कर लेंगे, तीन paper होते हैं JAIIB में, वो मैं आगे के video में आपको बताऊंगा, तो आपको हर महीने इतना इंक्रीमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। ये इंक्रीमेंट आपको पूरी ज़िंदगी मिलेगा। तो आपको मॉनेटरी बेनिफिट सबसे पहली बात है, हर महीने इंक्रीमेंट मिलेगा। JAIIB पास करते से ही आपको इंक्रीमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहला तो फ़ायदा है आपका मॉनेटरी बेनिफिट। तो मॉनेटरी बेनिफिट की बात हो गई। अब दूसरी बात, जब आप JAIIB करेंगे तो आप पढ़ाई करेंगे, आप पढ़ाई करेंगे तो आपको banking सिस्टम के बारे में जानकारी होगी, क्या priority sector होता है, फॉरेक्स कैसे काम करता है, बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, चेक क्या होता है, डे टू डे जो हम काम कर रहे हैं उसमें कैसे बेहतरी कर सकते हैं। जब आपका जैसे जैसे नॉलेज बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आप अपनी ड्यूटीज को बेहतर तरीके से डिस्चार्ज कर पाएंगे। आपका नॉलेज बढ़ेगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, ये आपको दूसरा फ़ायदा मिलता है। आपका नॉलेज धीरे धीरे बढ़ता जाता है और आप एक परिपक्व बैंकर बनते जाते हैं, आप एक मैच्योर्ड बैंकर होते जाते हैं। तीसरा फ़ायदा, जो लोग प्रोबेशनरी ऑफिसर ज्वाइन किए हैं स्केल वन, या जो लोग क्लर्क में ज्वाइन किए हैं, क्लर्क से आप ऑफिसर बनेंगे, स्केल वन से स्केल टू बनेंगे, टू से थ्री बनेंगे, थ्री से फोर बनेंगे, फिर आप एग्जीक्यूटिव हो जाएंगे, एजीएम डीजीएम हो जाएंगे, कुछ लोग चेयरमैन तक पहुंचेंगे। जैसे जैसे आप प्रमोशन के लिए एलिजिबल होते हैं, जिन लोगों ने JAIIB और JAIIB के बाद caiib किया हुआ है, उनकी प्रमोशन में एलिजिबिलिटी भी दूसरे कैंडिडेट से जिसने JAIIB caiib नहीं किया हुआ है उससे पहले उसकी एलिजिबिलिटी हो जाती है। तो आपको अर्ली एलिजिबिलिटी मिलेगी। अगर आपने JAIIB caiib कर रखा है तो आप प्रमोशन के लिए उस दूसरे कैंडिडेट से पहले एलिजिबल हो जाएंगे जो JAIIB caiib नहीं किया हुआ है। ये आपको तीसरा फायदा मिलेगा इसका, ठीक है। इसके बाद देखिए, you get extra advantage in interview. अगर आपने JAIIB caiib किया हुआ है तो इंटरव्यूअर जब आपसे सवाल करेगा, पहली बात तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, आपको नॉलेज बढ़ जाएगी, तो आप उन सवालों का अच्छे से जवाब दे पाएंगे। दूसरा, इंटरव्यूअर की हमेशा चॉइस होती है कि जो लोग JAIIB caiib किए हुए हैं उनको पहले प्रमोशन का चांस मिलना चाहिए, तो आपको वहां भी इसका एडवांटेज मिलेगा और आप निश्चित रूप से दूसरे कैंडिडेट के कंपैरिजन में आपको बेहतर मार्क्स मिलने की उम्मीद रहेगी हमेशा इंटरव्यू में। तो ये सारे फायदे हैं जो JAIIB, पहले आपको चूंकि JAIIB करना है तो JAIIB करने पे आपको ये सारे फायदे मिलेंगे। दोस्तों, JAIIB और caiib से रिलेटेड सारी जानकारी हमारी वेबसाइट www.motivationalbanker.com पर उपलब्ध है। आप एक बार साइट को विजिट कर लें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप व्हाट्सएप नंबर हमने दिया हुआ है, यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। आपको पूरी JAIIB caiib के लिए कैसे जाना है, कौन-कौन से paper होते हैं, मैं आगे जो video बनाऊंगा उनमें आपको बताऊंगा कि आगे आ, हम एजुकेशनल video इस तरह के बनाते रहते हैं, आपके लिए एजुकेशन एनहेंस करने के लिए हम video बनाते रहते हैं। तो आगे के video में आपको बताऊंगा JAIIB में कौन से paper होते हैं, उन पेपर्स में कैसे पासिंग क्राइटेरिया क्या है, आपको कितने क्वेश्चंस आएंगे, क्वेश्चंस का क्या क्राइटेरिया है, वो सारा हम अगले video में डिस्कस करेंगे। इस video में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। So thank you friends for watching this video. Video पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जो नए बैंकर्स ज्वाइन किए हैं उनके साथ शेयर करें, और अगर चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर इसको एक बार सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप पहले से सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें, क्योंकि हम रेगुलर video आपके लिए लाते रहेंगे, रेगुलर अपडेट्स लाते रहेंगे, आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, आपसे कोई भी video मिस नहीं होगा। So thank you very much friends for watching this video.